अंकुर आर्य जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Public Views India पर।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
आ, एक तरफ तो प्रशासन को लेकर और माफिया कहे जाने वाले और माफिया ब्रदर्स का एक हत्या हो गई, वो भी पूरे पुलिस प्रशासन के बीच, कैसे देख रहे हैं आप?
जी। जी। देखिए, अगर जनता के हिसाब से देखें तो आपने भी कुछ ओपिनियन सुने ही होंगे, तो लोगों के बीच में तो उनकी एक जो छवि है दुर्दांत अपराधी की रही है और काफ़ी लोगों ने इसमें खुशियाँ मनाई हैं।
जी।
मैं तो घूमता रहता हूँ तो कई इलाकों में मैंने देखा, लोगों से बात करी तो बहुत खुश हैं लोग, पटाखे भी फोड़े गए हैं।
जी।
और मैंने कई मेरे सवाल भी आया दिमाग में कि भाई आप कैसे इसको जस्टिफाई कर सकते हैं, क्योंकि बाद में तो जय श्री राम के नारे लगाए गए। तो अब क्योंकि हिंदुस्तान आपको पता है एक से एक गुणी आदमी है यहाँ, तो कहने लगे कि सोने की लंका में जब रावण की राग लगाई थी हनुमान जी ने, तो जय श्री राम का नारा लगा के लगाई थी।
जी। जी।
पॉलिटिकल व्यू देखा जाए, अगर पुलिस की नज़र से देखा जाए, प्रशासन की नज़र से अगर देखा जाए, तो हाँ ये मान सकते हैं, ये कह सकते हैं कि हाँ इतनी पुलिस थी तो आ, सुरक्षा में एकदम से फेल्योर कैसे हुआ। जैसे कि अब पुलिस ने लिख के दिया कि हम हतप्रभ रह गए, हमारे हाथ पैर फूल गए, तो इतना धनाधन धनाधन गोलियां चली। और जैसे कि वीडियो से हम देखते भी हैं तो कुछ एक सेकंड में ही उन्होंने तो इतना गोली दाग दी, जैसे एकदम बहुत प्रोफेशनल लोग हों, एकदम ट्रेंड लोग हों। तो मेरा जो नज़रिया है वो ये है कि चौराहे पे नशा करके एक लड़की को थप्पड़ मारने वाला लड़का वो इतना धनाधन गोली तो नहीं चला सकता है। और जिस तरीके से मैं देख रहा हूँ कि भाई तुर्की की गन है, और मैंने फिर उसके बारे में थोड़ी और डिटेल भी निकाली, तो या तो वो टर्की मिलती है या हमारे आसपास में सिर्फ वो पाकिस्तान में मिलती है। अगर हम Atiq Ahmed का और उसके भाई का जो बयान है, जो लिखित में है, अगर उसको देखें तो वो कह रहे हैं कि हमारे संबंध है आईएसआई के साथ में, हिजबुल मुजाहिदीन के साथ में, और ड्रोन से वहाँ हथियार गिराए जाते थे, वहाँ से फिर हम भी खरीदते थे, वही जो हथियार हैं वो खालिस्तानी आतंकवादियों को भी हम सप्लाई करते थे। तो अगर ऐसा देखा जाए तो मुझे ऐसा लग रहा है कि Atiq Ahmed ने खुद की गोली चखी है, क्योंकि आईएसआई के संबंध डायरेक्ट हैं, वो हथियार भारत में आ रहा है, वो आईएसआई हथियार कहाँ से देगा?
जी।
तुर्की जो पिस्टल है वो आया पाकिस्तान से ही होगा, और वो यहाँ से उसी को ही मार दिया गया।
विपक्ष की अगर हम बात कर लें, विपक्ष जिस तरीके से yogi adityanath और uttar pradesh सरकार प्रशासन पर हावी हो रहा है, हालांकि देखा तो जा रहा है क्योंकि कहीं ना कहीं चूक तो है, क्योंकि वो उनके लिए एक अपराधी तो था ही था, लेकिन उनके लिए एक विटनेस भी था, एक गवाह भी था, जिसकी बात उन्होंने की थी कि वो गवाह बनने के लिए तैयार थे।
गवाह था।
बीच आकर सड़क पर इस तरीके से ठोक देना पूरी प्लानिंग के साथ, तो उस पर क्या कहना होगा?
देखो, ये तो
क्या राज आपको इसमें नजर आ रहा है? कहीं ना कहीं विपक्ष का, विपक्ष की बात अगर हम कर ले तो किसकी तरफ अगर आप देखें कि शक किया जा सकता है?
देखो, अगर आप उनके कबूलनामे को देखोगे, अगर आप असद के मरने के बाद उसकी हालात देखोगे, उसकी स्थिति को देखोगे, उसकी लड़कियां दर बदर हैं, दो छोटे बच्चे अभी भी सुधार गृह में हैं और एक लड़का मारा गया है, बाकी जेल में हैं, भाई खुद जेल में है, पूरी की पूरी मतलब उसका ख़ानदान ख़त्म हो चुका है। तो अगर कोई व्यक्ति, रावण ने भी अपनी सोने की अगर लंका बनाई तो भाई किसके लिए बनाई थी? मेघनाथ आदि के लिए बनाई थी, तो उनको बचाने की तो कोशिश करेगा ही। रावण ये चाहता था खुद भी कि मेघनाथ को न जाने दूं, मैं समाप्त हो जाऊंगा क्योंकि दुश्मनी सीधी सीधी मेरे साथ है, तो कम से कम मेरे बच्चे बच जाएंगे। लेकिन मेघनाथ को जिद उठी, असद को भी जिद उठी, और पहले वो गया, बाद में रावण का नंबर आया और फिर वो भी चला गया। कोशिश बहुत की थी असद ने भी और रावण ने भी कि ये पूरी की पूरी जो सोने की लंका है बचा दूं और अपने बच्चों के नाम कर दूं, और इसी वजह से उसने इतना बड़ा बयान दिया कि भाई जिसकी रॉबिन हुड की छवि हो वो अपने आप को एकदम से आतंकवादी कहलवाने के लिए, गद्दार कहलवाने के लिए कि उसको सपोर्ट करने वाले मुसलमान भी अगर वो राष्ट्रवादी होंगे, ऐसा असंभव लगता है, लेकिन अगर वो राष्ट्रवादी होंगे तो वो एकदम से अतीक के खिलाफ आ जाएंगे कि भाई आईएसआई से संबंध ये तो नहीं हमें बिल्कुल भी बर्दाश्त है, कह सकते थे। तो अगर उसने इतना बड़ा दांव खेला है तो अपने बच्चों को बचाने के लिए और गवाह बनने के लिए ही किया था। लेकिन मेरे भाई आपको ये विचार भी तो करना पड़ेगा कि अगर वो गवाही दे देता और उसने ये लिखा हुआ है, मैं तो चाहूँगा आप स्क्रीन पर वो चिट्ठी दिखाओ, उसने कहा कि मैं और मेरा भाई हम चलेंगे और जहां वो जखीरा सारा का सारा पकड़वाएंगे और जिनके नाम है वो भी हम देंगे। तो अगर इतनी सारी बातें हो चुकी थी तो मुझे ऐसा लगता है कि ये बाद में जो जय श्री राम के नारे, ये कुछ लड़कों को पकड़ लेना, कुछ सन की लड़कों को पकड़ लेना और उनसे ये काम करवाना, हाईटेक हथियार देना, देखो बहुत सारे लोगों ने कहा अरे मुख्यमंत्री ने काम करवा दिया। भाई अगर वे ऐसा काम करवाएंगे ना तो वो इस इतना तो कम से कम बेवकूफ़ी के साथ तो कोई नहीं खेलेगा। मान के चलो अगर ऐसा होता भी तो असल में पूर्व के हमारे मुख्यमंत्री जी जो जी इस तरीके के आरोप लगा रहे हैं, उन्होंने ऐसे कांड करवाए होंगे तभी इस तरीके के आरोप भी लगा रहे हैं।
अच्छा अंकुर जी, अगर हम बात कर ले राज की, खैर राज तो राज ही होता है, बाद में पता चलता है जब इन्वेस्टिगेशन हो जाती है, लेकिन अगर अंदाज़ा लगाया जाए तो आखिरकार कौन सा ऐसा राज था जो आपने देखा होगा कि तब वो मीडिया को बाइट दे रहे थे, तभी आकर जब उन्होंने बोला गुड्डू muslim के बारे में तो धनाधन गोलियां चल गई और उतरते हुए एक इशारा भी किया था, ये कहा नहीं जा सकता कि किसको इशारा किया था, लेकिन इशारा हुआ था, वो ऑन कैमरा दिखाई दिया है।
गुड्डू muslim, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ उन्होंने लेफ्ट के देख के ऐसे किया था, बिल्कुल बिल्कुल।
तो क्या लगता है आपको आखिरकार इसमें किसकी तरफ देखा जा सकता?
देखो राज राज मैं यही कह सकता हूँ कि आईएसआई हो सकता है, हिजबुल मुजाहिदीन हो सकता है, और जिनके साथ में उन्होंने अब तक राजनीति करी है। तो आप एक बात बताओ कि वो किसी की सरकार बनवा रहे हैं और इतना दमखम लगा रहे हैं, अपने ऊपर सारे आरोप ले रहे थे, तो ऐसा तो नहीं होगा कि राजनीतिक दल जो मुख्यमंत्री बन रहे थे तो उनको किसी बारे में पता ही ना हो। Atiq Ahmed तो एक मान के चलो कि प्यादा था, गुर्गा था। अगर उन जिनकी शरण में आकर के वो सारे काम कर रहे थे तो वो तो उनके जो मान के चलो कि जो गॉड फादर्स थे, उनकी सियासत तो दशकों पहले शुरू हो चुकी थी और वो यहाँ तक पहुँचे। फिर एक अतीक प्यादा मिला, एक मुख्तार प्यादा मिला, ऐसे प्यादे ही तो जोड़ रखे थे। तो जब अपने ख़ानदान पे बनाई, जब प्यारे बेटे पे बनाई, तो ये तो काम फिर करना ही था। ये राज वो हो सकता है कि जिसकी वजह से एक स्थापित खानदान, राजनीतिक खानदान जो पीढ़ी दर पीढ़ी uttar pradesh पर राज करते आ रहा है, उसका कहीं ना कहीं राज खुलने वाला था। और मैंने आपको कहा कि बहुत सारे लोग जब ये जान गए कि वो आईएसआई का गुंडा था, आतंकवादी था, अतीक की छवि वहीं से धूमिल होनी शुरू हो गई। लेकिन आप मुझे ये तो बताओ कि कल अगर ये पता लग जाए कि आपके यहाँ राज्य पर शासन करने वाले लोग, देश के गृह मंत्री तक रहने वाले लोग, रक्षा मंत्री तक रहने वाले लोग इन सब में शामिल हों, तो फिर देश का नज़रिया, प्रदेश का नज़रिया, विश्व का नज़रिया क्या होगा? वो बात ना खुल जाए इससे पहले ये सारी चीज़ें हुई हैं, ऐसा सभी साक्ष्यों को नज़र में रखते हुए प्रतीत हो रहा है।
अंकुर जी, अंकुर जी अगर देख लें तो लगातार चारों तरफ अगर muslim समाज की बात करी जाए, प्रयागराज में भी इस तरीके की भीड़ थी, हालांकि प्रशासन ने उनको छूट नहीं दी जनाजे में शामिल होने की, लेकिन उनके अंदर एक रोष है, वो कह रहे हैं कि बदला तो लिया जाएगा। तो उसमें कहीं ना कहीं योगी के इस्तीफे की भी मांग आ रही है, सरकार गिराने की भी मांग आ रही है। तो क्या लग रहा है विपक्ष जो है, चाहे वो तमाम पार्टियां हों, कोई भी हो सकता है उसमें, तो उनको कैसे देख रहे हैं आप?
देखो, कुत्तों के भौंकने से शेर नहीं मरा करते और ना ही वो डरा करते।
जी।
अगर ये इस्तीफ़ा मांग रहे हैं, देखो ये तो जिस दिन योगी जी बैठे थे उस दिन से इस्तीफ़ा मांग रहे हैं। इस्तीफ़ा तो उन लोगों ने नहीं दिया जिन्होंने जय श्री राम का नारा लगाने वाले लोगों के ऊपर खुलेआम गोलियां चलवाई थी, जिन्होंने ये कह दिया था कि हवा में उड़ गए जय श्री राम, जिन्होंने ये कहा था कि हमारे रहते यहाँ राम मंदिर नहीं बनेगा, हिंदुओं की आस्थाओं पर सीधे सीधे खुला प्रहार करने वाले लोग, जिन्होंने ये कह दिया था कि बलात्कार लड़के करते हैं, लड़कों से तो गलतियां हो जाती हैं, जिन्होंने उत्तराखंड की मांग करने वाले लोगों को पूरे बस की बस कटवा दी थी, तो ऐसे लोगों का आज तक नहीं हुआ है। और आप किसके ऊपर,
क्या अंकुर जी डर था कि कहीं हमारी जो पोटली जो उनके साथ में घड़ा एक होता है, पाप का घड़ा, वो भर जाता है तो अपने आप निकलकर सामने आ जाता है, बोलने लग जाता है आरोपी।
देखो पूरा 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 तो यही लग रहा है, पूरा पूरा तो यही लग रहा है, लेकिन मैं इस्तीफे की बात कर रहा हूँ कि आप किसके लिए इस्तीफे की बात कर रहे हो? जिस व्यक्ति ने सैकड़ों हत्याएं करी हों, जिसने इतना इंक्रोचमेंट करा हो, जिसने लूट खसोट और खुलेआम लोग इस बात को स्वीकार कर रहे हैं, लोगों की खुशी का रीज़न क्या है?
वध, किसी आतंकवादी का वध, अब वो गैंगस्टर नहीं रहा है, बाहुबली नहीं, अब वो उससे आगे बढ़ चुका है, उसने खुद ने स्वीकार करा है, तो उसको डायरेक्ट आतंकवादी कहा जाए। और जो लोग कह रहे हैं कि muslim की हत्या कर दी, तो क्या वो इस बात को भी स्वीकार करते हैं? अगर उसका muslim फैक्टर पहले लाते हैं तो वो तो आतंकवादी है, लेकिन क्या फिर अगर वो muslim को ज़्यादा एम्फेसाइज कर रहे हैं तो फिर तो ये भी होगा कि muslim आतंकवादी को मार दिया है। तो ये सारी चीज़ें तो सोचनी पड़ेंगी। राज खुल रहा था, इसी वजह से हत्या की गई है, और जिस व्यक्ति की हत्या हुई है आम जनमानस तो खुश है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि सरकार, शासन, सत्ता को अब और ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी वो नाम निकलवाने के लिए जो कि वो बता सकते थे, जो असलाह वो पकड़वा सकते थे, जो लिंक्स वो दे सकते थे।
आर्य जी, आपको क्या लगता है जिस तरीके से इस पूरे घटना को अंजाम दिया गया उसमें किसका चेहरा अगर लगे तो सोचा ही जा सकता है, किसका आपको लगता है कि अगर बात करें हम पॉलिटिकल व्यू से देखें तो तमाम विपक्षी दलों की बात करें, या फिर अगर हम बात करें Atiq Ahmed एक माफिया, जो कि माफिया कुछ भी कर सकता है, वो खुद को भी मरवा सकता है, तो किस एंगल से आपको लगता है कि, क्योंकि कई सारे एंगल्स इसमें निकल कर आ रहे हैं।
देखो, आपने बहुत अच्छी बात की, वो खुद को मरवा भी सकता है। ऐसा नहीं है कि ये आपने कोई हवा में बात कह दी, हमारे दर्शक भी इसको कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि Atiq Ahmed ने अब से पहले भी अपने ऊपर बम से हमला करवाया था और ये दिखाने के लिए कि भाई मेरी मेरे को ये केस से कम से कम निजात मिल जाए, मेरी सुरक्षा बढ़ाई जाए या यहाँ से बाहर ले जाया जाए, हॉस्पिटल ले जाया जाए, किसी भी तरीके से। देखो, अगर इस मामले को हमें समझना है तो हमें उनके कबूलनामे को समझना पड़ेगा। कबूलनामे में जो व्यक्ति साफ कह रहा है, देखो Atiq Ahmed की अब से कुछ दिन पहले की छवि को देखो आप, वो विधायक है, सांसद है, फूलपुर से है, जहाँ से कि खुद नेहरू जी सांसद रहे हैं, और वो कई बार इस बात को कह चुका है कि नेहरू जी और मैं रिलेट करते हैं, और वो अपने आप की जो छवि है वो नेहरू जैसी बनाने की पूरी पूरी कवायद में था। और अभी तक जो उनके सपोर्टर्स थे वो उनको रॉबिन हुड, अभी तो बीबीसी के एक रिपोर्टर ने उनको रॉबिन हुड बोला है, तो उसको रॉबिन हुड बताना, पांच बार का विधायक है, सांसद है, मंत्री है।
बिल्कुल, जब अंकुर जी यहाँ पर बात आई गई है तो विदेशी मीडिया जो है वो लगातार उनको एक भारत के सांसद और muslim नेता के तौर पर देख रहा है, वो कहीं भी माफिया या गैंगस्टर का नाम नहीं ले रहा है, उसको कैसे देखते हैं आप?
हाँ। अगर इसमें हिंदू muslim जोड़ना है, मैं अपनी बात का जवाब दूंगा और फिर से वापस आऊंगा। अगर इसमें आपने हिंदू muslim जोड़ना ही है तो उमेश पाल को और दो उनके गनर्स को मारने वाले तो सारे मुसलमान थे, उनमें तो कोई हिंदू नहीं था। लेकिन क्या किसी ने एक बार भी ये कहा कि ये देखो हिंदू muslim हो रहा है? एक्चुअली क्या है कि देखो, इग्नोरेंस की जो पराकाष्ठा होती है, कोई व्यक्ति इग्नोरेंट इतना हो जाए कि आप उसके समझ में कुछ भी बात डालो पर आए ही ना, क्योंकि उनको एक प्रोपेगेंडा करना है। एक्चुअली उन लोगों को एक हथियार मिल गया है और वो है बस विधवा विलाप करना, रात दिन अपना एक तरीके से उनको रोना रोना है। और ये जो उनको विक्टिम कार्ड खेलने का एक कहो कि हथियार जो मिला है, और जो खुद एक नामी गिरामी सरकारों ने दिया है, पार्टियों ने दिया है, ये उनको ऐसा मिल गया है कि अब वो किसी को भी सुनने को तैयार नहीं है। मतलब इतनी ज़्यादा इग्नोरेंस, इतनी ज़्यादा इग्नोरेंस है उन लोगों के दिमाग में कि श्याम रंगीला पर राजस्थान की गवर्नमेंट ने अभी उनको नोटिस दिया है कि तीन से सात साल के लिए जेल जाना पड़ सकता है, ग्यारह हज़ार रुपये जुर्माना भरना है। लेकिन उसका इल्ज़ाम मोदी के ऊपर है कि मोदी की हिटलर शाही देखो, इसको कहते हैं तानाशाही। तो इसको अगर हम दिमाग में देंगे, रखेंगे, कोई भी पढ़ा लिखा व्यक्ति जिसका थोड़ा सा भी दिमाग काम करता होगा, वो इन लोगों को थप्पड़ मारने का मन में मंशा आएगी। अब मैं वापस आता हूँ कि जो उन्होंने लिखित बयान दिया है, पहले Atiq Ahmed छवि बन रही थी नेहरू वाली, प्रधानमंत्री, प्रथम प्रधानमंत्री, फूलपुर के सांसद, और एकदम से उनका बयान क्या आता है, आईएसआई के साथ मिलने वाला कौन होगा? गद्दार। हिजबुल मुजाहिदीन के साथ काम करने वाला कौन होगा? गद्दार। खालिस्तानियों को हथियार सप्लाई करने वाला कौन होगा? गद्दार। अब आप ये मान के चलो कि जब देश के अंदर टनों आरडीएक्स हो, वो कह रहे हैं कि हमारे पास हथियार हैं, वो कह रहे हैं कि ऑटोमेटिक हथियार हैं, एकदम से छवि क्या बनती है? गद्दार की, आतंकवादी की। आप उसको रॉबिन हुड, गैंगस्टर, बाहुबली, सांसद, विधायक, पूर्व सांसद, मुस्लिम, इन सबसे उसकी छवि एकदम अलग हो जाती है। और वो क्या बनती है? एकदम गद्दार और मोस्ट वांटेड आतंकवादी की। मैं तो कह रहा हूं कि आज पाकिस्तान में बैठे हुए आतंकवादी सोचते होंगे कि साला हम तो फालतू मरा रहे हैं, असली काम तो ये कर रहे हैं हमारा। भाई वो लोग यहाँ,
अच्छा अंकुर जी, इसको लेकर कहा जाना जिस तरीके से हम सिस्टम का भी कहीं ना कहीं इसको देखते हैं कि सिस्टम फेल हो रहा है, और जैसे हल्फनामे में भरा जाता है कि पूरी डिटेल्स उसमें होती है, पांच बार की आपने बात की, सांसद भी रहे, लेकिन इस तरीके के सिस्टम क्यों कानून नहीं बनता है कि इस तरीके के माफियाओं को, इस तरीके के गद्दारों को क्यों टिकट मिल जाता है और फिर जीत भी जाते हैं? कहीं ना कहीं देखते हैं आप सिस्टम।
देखो इकोसिस्टम, इकोसिस्टम मैं कह रहा हूँ, इसको सिस्टम भी नहीं, इसको इकोसिस्टम कहेंगे। उनका एक बंधा हुआ वोट बैंक है। आप ये मान के चलो कि इमरान प्रतापगढ़ी जिसको युवा सुनता है और वो Atiq Ahmed को मसीहा बोल रहा है, वो ऐसा बोल रहा है कि सदियों में ऐसे लोग पैदा होते हैं। वो अगर Atiq Ahmed के विषय में ऐसी बात करे और वो उसको महिमा मंडन करे उसका, और इस तरीके की बातें चल रही हैं, तो मेरे भाई आप समझ जाओ कि वोट बैंक क्या कह रहा है। अभी तो आप लोगों के कुछ मित्र थे जो Atiq Ahmed के विषय में सवाल पूछ रहे थे, क्या कहा था मुसलमानों ने कि सौ मीटर के दायरे में आप हमारे यहाँ नहीं आ सकते हो। वो लोग जो हाईवे पे मस्जिद बना सकते हैं, वो जो फ्लाईओवर मस्जिद बना सकते हैं, जो आपके एयरपोर्ट से लेकर रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड से लेकर के मेट्रो स्टेशन तलक पे नमाज पढ़ सकते हैं, आपके घरों में आ सकते हैं, आपके मस्जिदों में छोड़ो मंदिरों में आकर के इफ्तारी देने की कोशिश करते हैं और लेते भी हैं।
वो जो आपकी आंखों के सामने ही गाय को काटते हैं, महंतों संतों को मारते हैं, वो लोग कह रहे हैं कि मस्जिद के आसपास भी नहीं फटकना। एक प्रदेश की मुख्यमंत्री कहती है कि उनके इलाके में नहीं जाना है। तो ये इकोसिस्टम है जो तैयार करता है वो जो हाँ देखो नहीं, हिंदू का कोई इलाका नहीं है।
बात हो, बात होती है सेकुलरिज्म की, फिर इलाके बढ़ जाते हैं, हिंदू का इलाका, muslim का इलाका।
एक्चुअली इंडिया में देखो दो इलाके हैं, एक है पूरा muslim एरिया और दूसरा है सेक्युलर एरिया।
आर्य जी, जब हम muslim लोगों के पास जाते हैं, हालांकि हम नहीं ये नहीं कहते कि ये हिंदू हैं या muslim हैं या कुछ भी है, हम तो देश की जनता के हिसाब से उनसे बातचीत करते हैं। कहीं ना कहीं वो कहते हैं कि Atiq Ahmed जो है आपके लिए माफिया होंगे, आपके लिए गुंडे होंगे, हमारे लिए तो मसीहा हैं। उस पर क्या कहना हो?
देखो मसीहा क्या है कि अगर आपने भी सुना होगा जय श्री कुशवाहा के विषय में, तो उनकी पूरी फैमिली ख़त्म कर दी गई है, खुद एक महिला की पीठ पर गोलियां मारी गई हैं, बहुत मुश्किल से उनकी जान बची थी। तो अगर किसी के घर को लूट करके और इन मुसलमानों का घर भरा गया होगा और उनके जेब में नोट आए होंगे और इनके पेट में रोटियां आई होंगी, तो देखो वो तो उनकी मजहबी शिक्षा बताएगी कि वो क्या इस तरीके से पेट भरना और रोटी खाना अपने आप में यहाँ जायज़ मानते हैं, क्या उसको हलाल मानते हैं। तो वो उनको डिसाइड करना पड़ेगा कि हम किसको सपोर्ट कर रहे हैं, किसका साथ दे रहे हैं। ये मायने रखता है ये चीज़। मसीहा वो अपने घर से ज़मीन में से खोद करके सोना नहीं बांटना रहा था, वो लोगों को लूट रहा था। अगर उसकी आज की मिल्कियत देखी जाए, सत्रह साल की उम्र में पहली हत्या करने वाला व्यक्ति, आज की तारीख में ग्यारह हज़ार दो सौ पचास करोड़ से ज़्यादा उसकी मिल्कियत है। अगर इस हिसाब को देखा जाए तो उसके कौन से बिजनेस थे? एक घोड़ा चलाने वाला, बग्गी चलाने वाला तो हमारे देश के अंदर प्रजापति समाज तो बहुत है, लेकिन क्या आपने कभी बिजनेसमैन में और क्या हज़ार दो हज़ार करोड़ भी किसी के हाथ में देखे हैं? हम्म? इतनी रकम है कि पाकिस्तानियों को सुंघा दो तो उसी उसी में वो बेहोश हो जाएंगे, उसी में कह देंगे मजा आ गया।
अगर uttar pradesh के प्रशासन की बात कर ले, क्योंकि फेलियर रहा है, उनके बीच में घुस के हत्या कर देना, yogi adityanath पर भी सवाल उठ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ परेशानी, टेंशन तो होगी uttar pradesh के मुख्यमंत्री को भी इस तरीके की घटना जो पूरे मतलब देश की बात ना करें, पूरे वर्ल्ड में चर्चाएं हो रही हैं।
बिल्कुल, मैं मैं ये मानता हूँ। देखो हाँ, देखो चिंता का विषय है, मैंने पहले ही कहा है, और सबसे पहली चिंता होती है कि लॉ एंड ऑर्डर ना बिगड़ जाए, जो लोग आवेश में आ के कहीं पे भी कुछ ऐसा निर्णय ना ले लें, कुछ लोग होते हैं जो बदले की भावना से इस प्रकार के काम ना कर दें। तो सबसे पहले ये चीज़ होती है। एक चीज़ तो पिछले छः सात साल में योगी जी ने पाई है, प्राप्त करी है अपनी तपस्या से, कि uttar pradesh में उनका नाम इतना है कि अगर उन्होंने कह दिया कि कोई बाहर नहीं निकलेगा, धारा एक सौ चौवालीस।
क्योंकि अंकुर जी, कहीं ना कहीं अगर बात कर ले, मिट्टी में मिलाने की बातचीत हो रही थी और उसको muslim समाज के लोग और जो उनके पूरे करीबी हैं Atiq Ahmed के, वो अलग तरीके से ले रहे हैं, वो कहीं ना कहीं निशाना जो है उनके ऊपर ही डाल रहे हैं।
हाँ।
हालांकि encounter जो असद का हुआ उसको एक पूरा कानूनी तरीके से किया गया, लेकिन ये हत्या हत्या निकल रही है। तो कह रहे कि मेन मोटिव मिट्टी में मिलाना था, चाहे ऐसे नहीं तो ऐसे नहीं।
<laughs> इस पर तो मैं पहले ही बता भी चुका हूँ कि अगर उनको ऐसा ही करना होता तो वो तरीके उनके और अच्छे हो सकते थे, क्योंकि उनके पास में रिटायर्ड लोग हैं, डीजीपी हैं, उनके पास में कमिश्नर्स हैं और आईएएस आईपीएस लोग हैं। तो अगर उनको करना होता, अगर उनको गैर कानूनी तरीके से ये करना होता तो वो कहीं पर भी उनकी गाड़ी पलटा सकते थे और जेल तो उन्हीं के अंडर में है तो वहाँ भी करवा सकते थे। अभी तो जो न्याय व्यवस्था की दुहाई देते हैं, तिहाड़ जेल के अंदर ही एक लड़का मारा गया है अभी अभी, तो ऐसा नहीं हो सकता था क्या? तो मुझे ऐसा लगता है कि ये कोई आउटर लिंक है। उन्होंने ऐसा कहा कि मिट्टी में मिला देंगे, वो मिट्टी में मिलाने का मतलब लिटरली ये नहीं कि भाई कब्र में ही हम दफना के आएंगे, पर ये हम मान के चलते हैं कि उनका कहना ये था कि हम इनको समाप्त कर देंगे। लेकिन इस बीच किसी व्यक्ति ने, हो सकता है कि किसी फिल्म से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड हो और उन्होंने इस तरीके की चीज़ें करी और फिर लोगों ने उनको जो मेन जो उनके पीछे हैंडलर थे उन्होंने उनको परख लिया कि इनके इस उद्वेग का हम बेनिफिट कर सकते हैं और उनको हथियार दिए हों, उनकी ट्रेनिंग बाकायदा हुई है, वो ट्रेनिंग कराने के बाद में उनको यहाँ तक पहुँचाया गया, हिंदू muslim रंग देने का प्रयास किया गया है। और इसमें मैं ऑलरेडी कह चुका हूँ कि अगर सब मुस्लिमों ने मिलकर के हिंदुओं को मारा है तो तब तो हिंदुओं ने नहीं कहा। encounter की अगर हम बात कर लें तो तकरीबन 183 encounter हुए हैं, जिसमें से कि तकरीबन 30-33% ही उन लोगों के encounter हुए हैं। अगर ये सारी चीज़ें देखी जाएँ तो आदित्य राणा को भी काउंट करो भाई, आदित्य राणा का भी उसी दिन encounter हुआ है, मेरे यहाँ पे काफ़ी हिंदुओं का encounter हुआ है और किसी भी हिंदू ने एक बार भी ये नहीं कहा, किसी ने भी नहीं कहा है। इवन उन्हीं लोगों ने जिनका Atiq Ahmed मान लो कि मसीहा था, उन्होंने दुबे के encounter, विकास दुबे के encounter को ऐसा ब्राह्मण और राजपूत बनाने की कोशिश करी थी, लेकिन ब्राह्मण समाज ने मना कर दिया। उन्होंने कहा कि गुंडा था, मारा गया, बात खत्म। तो इसमें किसी तरीके की पॉलिटिक्स की कोई गुंजाइश बचती नहीं है। लेकिन एक बात मैंने और कही थी कि कुछ लोग होते हैं इग्नोरेंट, उनको आप कितना भी समझाओ वो सिर्फ और सिर्फ जो उनको मदरसे में सिखाया दिया वही करेंगे। उनको सिर्फ आर आर करना है, उनको सिर्फ विधवा विलाप करना है, चूड़ियाँ तोड़नी है, और वो अभी तक अभी आपको काफ़ी लंबे टाइम तक चूड़ियाँ ऐसे टूटने की आवाज़ें आती रहेंगी।
जी जी। तो यह हमारे साथ थे अंकुर आर्य जी, जो कि इन्होंने बताया कि चर्चा का विषय है और वाकई में ही चर्चा का विषय है और पूरा गंभीर तरीके से देखा जा रहा है। खैर वो तो जांच के बाद ही पता चलेगा कि आखिरकार पूरा प्रकरण को किस तरीके से अंजाम दिया गया, लेकिन किसी बुद्धिजीवी व्यक्ति के साथ में चर्चा में कुछ ना कुछ तो निकल कर सामने आता है। आगे भी जुड़े रहिए Public Views India के साथ में, लगातार अपडेट हम आपको देते रहेंगे। नमस्कार।